नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दिलीप और आप देख रहे हैं my Technology Info. तो भाई लोग, आज का जो जो वीडियो है ये बेस्ड है हमारे बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन के ऊपर। बहुत ही बड़ा डाउट है हमारे एक ब्लॉगिंग कम्युनिटी में, जो कि हमारे मीडियम रेंज के ब्लॉगर्स हैं, न्यू ब्लॉगर्स हैं, या फिर एक दो साल से ब्लॉगिंग कर रहे हैं, या तो फिर ये डाउट है उन हर किसी का जिनका आर्टिकल सेकंड पेज और 3rd page पे आकर रुका वो फ़र्स्ट पेज पे नहीं आ रहा है। ठीक है, इस वीडियो में इसको मैं एक पूरी अपनी कंप्लीट एनालिसिस के तौर पर आपको कुछ सजेस्ट करूंगा। ये प्रॉमिस नहीं करूंगा कि आप इसको इंप्लीमेंट करो तो 100% आप फ़र्स्ट पेज पे आ जाओगे। मैं आपको इतना श्योरिटी जरूर दूंगा कि 95% चांसेस होगा आपको फ़र्स्ट पेज पे आने का, 5% चांसेस नहीं होगा आपको फ़र्स्ट पेज पे आने का। वो क्यों? क्योंकि डिपेंड करता है गूगल के 200 पैरामीटर्स हैं फ़र्स्ट पेज पे लाने के, ठीक है, उसमें से कितने हो सकते हैं नहीं मैच हो। और दूसरा मैटर ये करता है कि the way you are doing, आप किस तरह से कर रहे हैं उन चीज़ों को, किस तरह से आप उसको इंप्लीमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं, आपके नॉलेज लेवल पे भी डिपेंड करता है, ठीक है। लेकिन अगर सही से आप इसको कर रहे हैं तो 95% चांसेस होगा कि आप रैंक करेंगे फ़र्स्ट पेज पे। दूसरा यहाँ पे डाउट ये है कितना दिन लगेगा, कितने दिनों में फ़र्स्ट पेज पे आएंगे। No one can say this, कोई भी नहीं बता सकता इसका एग्जैक्ट आंसर कि कितने दिनों में आप फ़र्स्ट पेज पे आ सकते हैं। मेरे हिसाब से अगर आप एक सिमिलर डोमेन, अपने लेवल की डोमेन को कंप्लीट कर रहे हैं, उसके क्वालिटी के ऊपर डिपेंड कर रहा है, उसके आपकी क्वालिटी के ऊपर डिपेंड, अगर हर चीज एक लेवल का है, आपसे कमजोर है, एक लेवल तक का है, then you can complete it within 3 to 4 months, it minimum it should go, but still I am not sure, but ये एक एवरेज आंसर दे सकता हूं कि इतना पॉसिबिलिटी है 3-4 महीने में उसको बीट करके गिरा सकता हूं, ठीक है। तो अब चलते हैं ब्राउजर पे, कुछ चीजें आपको लाइव दिखाता हूं, तब तक आपको अच्छे से शायद समझ में आएगा। सपोज कि आपने एक सर्च किया best washing machine in India, ठीक है, ये आपका कीवर्ड है, मान लो ये आप ही का कीवर्ड है, आप इस पर काम कर रहे हो, ठीक है, हो सकता है किसी के साथ मैच भी करेगा ये। और जो है गूगल के फ़र्स्ट पेज पे 10 रिजल्ट आ रहे हैं यहाँ पे, हाँ 9 ही आ रहा है, एक कम कर दिया है क्या, और मारामारी हो जाएगा, ठीक है। अब आप सेकंड पेज पे मान लो कि आपकी सेकंड पेज पे कोई आर्टिकल है जो कि यहाँ पे रैंक हो रहा है, सपोज कि बी इंडिया आपका आर्टिकल है जो कि सेकंड पेज पे रैंक हो रहा है, नीचे कोरा है, मीडियम है, फ्लिपकार्ट है, ठीक है। या फिर आपका आर्टिकल 3rd page पे कहीं पे रैंक हो रहा है किसी भी, सपोज कि ये आपका आर्टिकल है या फिर ये आपका सैमसंग का है, ठीक है, सपोज कि आपका सेकंड थर्ड पे, ये कॉन्सेप्ट है। अब इसको बीट करने के लिए भाई देखो यहाँ पे कोई फिजिकल फोर्स नहीं लगता है, किसी को घूसा मारे गिरा दिया, लात मार के गिरा दिया, फिर किसी को चमाट लगा दिया, हट मैं जाकर खड़ा हो जाऊंगा, ऐसा कुछ नहीं होता यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे लगता है वर्चुअल फोकस फोर्स जो होता है वो मेंटल फोर्स कह सकते हैं इसको, नॉलेज का गेम है यहाँ पे आना, ठीक है। आपके एक्सपीरियंस के ऊपर मैटर करता है कितना आपका जो है आप जल्दी काम कर सकते हैं, वर्चुअल फोकस लगता है, फोर्स लगता है यहाँ पे। अगर रियल टाइम में देखेंगे तो आप सपोज कि 5 बंदों से आपको फाइट करनी है तो आपके लेवल का जो बंदा होगा उसके साथ आपके जीतने के चांसेस ज़्यादा होंगे, जिसका वेट आपसे आपके बराबर हो या फिर हाइट आपके बराबर हो।
आपके कद काटी का हो, तो उसको आप जल्दी आसानी से गिरा सकते हैं। लेकिन पाँच में से एक का या फिर दो का या फिर तीन हो सकता है, आप पाँच फुट के हो, वो सात इंच का हो, नौ फुट का हो, ठीक है, तो उनके साथ आप फाइट नहीं कर पाएंगे, हारने की पॉसिबिलिटी रहेगी ninety five, ninety nine percent, fine, it depends. तो वो फिजिकल फोर्स रियल टाइम में लगता है, यहाँ पे वर्चुअल लगता है, यहाँ पे इंप्लीमेंटेशन का, का पूरा गेम है, यहाँ पे नॉलेज का पूरा है, कितना आपका स्मार्ट वर्क करना पड़ेगा, फाइन। तो सेम कॉन्सेप्ट वही होता है। कॉन्सेप्ट कहने मतलब कि जो फ़र्स्ट पेज पे जो आपके लेवल का है, जो आपके डोमेन के साथ, जो सपोज कि आपकी डोमेन एक साल की है, उसका भी एक डेढ़ साल पुराना है, आपके पास 200 बैकलिंक, उसके पास भी दो ढाई सौ बैकलिंक के आसपास है, उसकी कंटेंट की क्वालिटी, आपके कंटेंट की क्वालिटी ऑलमोस्ट सेम है, उसकी स्पीड जो है सेम है, आपकी स्पीड भी ऑलमोस्ट उतनी ही है। तो उस तरह के बंदे को फ़र्स्ट पेज से आपको फिगर आउट करना है कि कौन है जो मेरे लेवल का बंदा है। पहला डाउट, पहला स्टेप यही होता है, कौन है आपका टारगेट ऑडियंस, इसको बोलते हैं टारगेट ऑडियंस, जिसको आप गिरा सकते हैं, ठीक है। तो आपको फिगर आउट करना है पहला काम। ये पहला स्टेप जब हो जाएगा, सपोज कि आपने ये दो बंदों को फिगर आउट किया कि इन दोनों के साथ मैं फाइट कर सकता हूं, आने वाले तीन महीने में गिरा दूंगा इनको, कोशिश करूंगा सही सही डायरेक्शन में, तो फाइन। तो आपने पहला काम कर लिया, टारगेट ऑडियंस फिगर आउट कर लिया, आपका टारगेट जो आपका कि किसको गिराना है, ठीक है। अब चलते हैं वापस पीपीटी पे पीछे। यहाँ पे आपको देखना क्या है, चार पांच छह चीजें हैं जो बहुत बारीकी से आपको मेंटेन करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा। पहला आता है कंटेंट क्वालिटी। कंटेंट क्वालिटी में आते हैं बहुत सारी चीजें, मैंने कुछ मेजर चीजें यहाँ पे लिस्ट डाउन की है, चार पांच चीजें, ठीक है। इसके अलावा और भी चीजें हैं, आपको मैं बताता हूँ। पहला है लेंथ। कंटेंट का लेंथ मैटर करता है। अगर आपके competitor ने इतना लिखा है तो आपको भी लिखना है उतना, ये मैंडेटरी नहीं है। अगर उसने एक हज़ार लिखा है, अगर आपने आठ सौ लिखा है, अगर आपका उससे ज़्यादा इंफॉर्मेटिव है तो your content will rank, but एक लेवल तक लेंथ मेंटेन करना है। सपोज कि डिपेंड करता है आर्टिकल के, के हेडिंग के ऊपर किस टॉपिक पे आप लिख रहे हो। अगर आपने लिखा है how to lose weight, आप 500 वर्ड में नहीं लिख सकते इसको, ये 500 का कंटेंट ही नहीं है। It has to go more than more than three thousand word, right. तीन हज़ार से ज़्यादा होना ही होना है इसको, पाँच हज़ार तक जाए तो भी चलेगा, क्योंकि ये बड़ा कंटेंट है, इसको उतनी इन्फॉर्मेशन चाहिए। अगर आपने रिव्यू लिखा है किसी पर्टिकुलर वॉशिंग मशीन के बारे में, आप कंपैरिजन लिखा है, तो आपको पांच वॉशिंग मशीन कवर करने, करने पड़ेंगे, प्रॉज एंड कॉन्स कवर करना पड़ेगा, डिसएडवांटेज एडवांटेजेस क्वालिटी क्या है वो पांच का बताना पड़ेगा। अगर एक में भी आपको हज़ार वर्ड लगता है तो पांच में पांच हज़ार वर्ड लग जाएंगे आपके। तो आप कंपैरिजन लिख रहे हो या फिर एफिलिएट कोई आर्टिकल लिख रहे हो, एक हज़ार वर्ड में नहीं लिख सकते, तो लेंथ मैटर करता है इसका। तो आपको इन्फॉर्मेटिव कंटेंट लिखना है जो कि एक पर्टिकुलर लेंथ का हो, जिसमें सारी चीज़ें कवर हो। ये पहला कंटेंट आपको मैटर करता है। दूसरा, how engaging your content is, कितना आप यूजर को बांध के रखते हैं अपने कंटेंट में। अगर यूजर आपके आर्टिकल पे आया तो वो पढ़ रहा है कि नहीं पढ़ रहा है, पढ़ते हुए नीचे गया कि नहीं गया, क्या क्या कितनी देर रहा, ये कितना इंगेज किया आपने उसको, कितनी देर पकड़ के होल्ड करके रखा, ये आपकी जिम्मेदारी है, ठीक है। कंटेंट कैसे लिखना है, क्या टेम्पलेट होता है, हर चीज़ मैंने अपने वेबसाइट पे बताया हुआ है, आर्टिकल में बताया हुआ है, ठीक है। अपने कंटेंट अपने वेबसाइट पे भी बताया हुआ है। आप मेरे चैनल में सर्च कीजिए how to write a content, user friendly content, optimized content, इस पर आपको पाँच छः वीडियो मिल जाएंगी, आर्टिकल मिल जाएगा, आप उनको रेफर कीजिए कैसे लिखते हैं।
तीसरा होता है how much shareable your content is. Shareable का मतलब है सोशल मीडिया शेयर बहुत ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट फैक्टर बन गया आज की डेट में गूगल के लिए। वो इन सिग्नल्स को बहुत बारीकी से ऑब्जर्व करता है। हर एक पोस्ट में आप नीचे देखेंगे सोशल मीडिया शेयर का ऑप्शंस होते हैं जहाँ पे लोग शेयर करते हैं, वहाँ पे काउंटर भी होता है, काउंटर लगाओ नहीं लगाओ गूगल इसको ऑब्जर्व कर लेगा कितने लोगों ने शेयर किया हुआ है इसको, ठीक है, क्योंकि इसके सारे प्लगइन्स आते हैं, इंटरनल कनेक्टेड होता है, गूगल को पता है कि कितने लोगों ने शेयर किया है। जितना लोग आपको शेयर करेंगे बहुत बहुत बड़ा प्लस सिग्नल देता है गूगल को कि ये शेयरेबल कंटेंट है, लोग शेयर कर रहे हैं, इसको शेयर तभी करते हैं जो लोग पसंद करते हैं, ठीक है। तो आपको ये चीज़ पे ध्यान देना पड़ेगा कितना शेयरेबल कंटेंट है। दूसरा उसके बाद आता है हमारा how much user friendly your content is. User friendly content का मतलब होता है कितना आपका फॉन्ट साइज कैसा है, मोबाइल पे, लैपटॉप पे या फिर डेस्कटॉप पे कैसा दिख रहा है, विजिबिलिटी कैसी है, यूजर फ्रेंडली है कि नहीं है, image quality, colour combination, rough colour, rude colour नहीं लगाना चाहिए, नॉर्मल सॉफ्ट कलर लगाइए हमेशा से, जो कि पढ़ने में अच्छा हो, विजिबल दिखे। एड्स प्लेसमेंट बहुत इरिटेटिंग होता है कभी कभी, किसी किसी वेबसाइट पे जाओगे तो मारोगे डाउनलोड कहीं हो जाए कुछ और डाउनलोड, यहाँ कुछ क्लिक कर रहे हैं कुछ और क्लिक हो कुछ और खुल गया, यार अजीब इरिटेटिंग होता है। उस तरह के एड्स प्लेसमेंट मत करिए। आर्टिकल पढ़ रहे हैं बीच में एक एड ब्लिंक करना शुरू हो गया, इट इरिटेट्स। तो इस तरह के एड्स प्लेसमेंट जो होते हैं यूजर फ्रेंडली नहीं होते हैं। पॉपअप लाइक सब्सक्राइब का या कुछ बेच रहे हैं भाई, ईमेल आईडी दे दो, यहाँ पे कुछ बेचना है, इस तरह के इरिटेटिंग स्टफ को मत लगाइए वेबसाइट पे, ये इरिटेट करते हैं। बड़े बड़े जितने भी बड़े ब्लॉगर्स हैं उनकी वेबसाइट बहुत ही क्लीन होती है, नीट एंड क्लीन, कुछ भी तामझाम नहीं दिखेगा, बट उनका स्मार्ट वे होता है, वो आपको सब्सक्राइब करा भी लेते हैं उस तरीके से। So don't do litter kind of coding, मतलब गार्बेज मत फैलाओ अपने आर्टिकल के ऊपर, यूजर फ्रेंडली क्लीन कंटेंट लिखो आप, ठीक है। अगला हमारा जो आता है वेबसाइट की स्पीड, बहुत मैटर करता है, बहुत ज़्यादा ये बिगेस्ट रैंकिंग फैक्टर में आता है आज की डेट में वेबसाइट की स्पीड। आपको वेबसाइट की स्पीड को कंट्रोल करना है, दो सेकंड के अंदर एक आइडियल वेबसाइट जो लो, लोड होनी चाहिए, ठीक है। इतना आसान नहीं होता। वेबसाइट स्पीड के लिए होस्टिंग बहुत ज़्यादा मैटर करता है। अगर आप शेयर्ड होस्टिंग लेते हैं कहीं से, छोटा मोटा कुछ लेते हैं, तो भाई आप, आपकी वेबसाइट लोड नहीं होगी, दो चार पाँच आर्टिकल तक ठीक रहेगा, उसके बाद जैसे जैसे आर्टिकल बढ़ते जाएंगे, इमेजेस डालते जाएंगे, वो ओवरलोड होता जाएगा, वो स्पीड खा जाएगा वो, ठीक है। तो आपको एक अच्छी होस्टिंग बाई करनी पड़ेगी, एक, एक ऑथराइज होस्टिंग, चाहे क्लाउड लो या वीपीएस लो या फिर डेडिकेटेड सर्वर लो, जो लेना लो, जैसे लेना लो, ऑप्टिमाइज इमेजेस को ऑप्टिमाइज करो, जो करना पड़े करो, आप सब कुछ कर सकते हैं जिससे कि आपकी साइट की स्पीड जो वो सही रहे। तीसरा बैकलिंक क्वालिटी। बैकलिंक क्वालिटी बोले तो ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि आप अच्छी क्वालिटी की बैकलिंक के पीछे भागो, बनाओ उसको, दैट मैटर्स, बट इन चीज़ों के बाद मैटर करता है वो। पहली बात कि बैकलिंक क्वालिटी में देखना पड़ता है आपके जो competitor है उनको कहाँ कहाँ से मिला है, किस तरह की बैकलिंक्स मिले हैं उनको, ठीक है। अगर आप इन चीज़ों को एनालाइज नहीं कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें जो मैं बताया कंटेंट के अंदर, ये सारी चीज़ें जो मैंने बताया आपको, या फिर स्पीड, ये सारा आपको अपना नहीं देखना है, competitor का देखना है, उसने कैसे लिखा है और कितना यूजर फ्रेंडली उसका सब कंटेंट है, कितना स्पीड है, उस हिसाब से आपको अपने में इंप्लीमेंट करना है। कंफ्यूज मत होइएगा यहाँ पे, ठीक है। तो ये आपको देखना है बैकलिंक क्वालिटी यूजर क्लाइंट का, क्लाइंट बोल रहा हूँ competitor का, आपको निकालना ही निकालना पड़ेगा, कहाँ कहाँ से इसको मिला है, ठीक है। पेड टूल यूज़ कीजिए इसको, आप पेड टूल यूज़ कीजिए, क्लाइंट जितने भी competitor उनके बैकलिंक की लिस्ट को निकालिए, कहाँ कहाँ से मिला है, कितने सारे गेस्ट पोस्ट किए, कितने सारे लोगों ने इसको बिल्ड, इसको लिंक दिया है, जिन्होंने लिंक दिया उनको अप्रोच करो कि भाई मेरे पास भी एक आर्टिकल है जो कि आप लिंक कर सकते हैं अपने इस आर्टिकल में, यहाँ पे आपका कीवर्ड है, इन चीज़ों पर रिसर्च पे टाइम लगता है, ठीक है, तो आप इनको कर सकते हैं। हमारी भी एक सर्विस है, उसको आप बाई करें तो हम आपको क्वालिटी जो भी बैकलिंक कितने हैं एक कंप्यूटर का, वो सारा आपको सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाएगा, पूरी पूरी लिस्ट जितने भी बैकलिंक होंगे, ठीक है, तो आप चाहें तो वो भी ऑर्डर कर सकते हैं। चौथा आता है डोमेन अथॉरिटी। ये उतना बड़ा रैंकिंग फैक्टर नहीं है, जैसे कि आपने देखा कि जब 3rd page पे सेकंड पेज पे जहाँ पे ये हमारा दूसरे जगह अगर आप देखिएगा तो यहाँ पे सेकंड पेज पे कोरा भी आ रहा है, फ्लिपकार्ट भी आ रहा है, मीडियम भी आ रहा है, ठीक है, कोरा फ्लिपकार्ट, लेकिन फ़र्स्ट पेज पे कोई और आ रहा है, क्यों? डोमेन अथॉरिटी इनकी ज़्यादा उनकी कम है, फिर भी वो फ़र्स्ट पेज पे आ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं एग्जैक्ट मैच मैटर करता है, पहला चीज़। दूसरा चीज़ कंटेंट की क्वालिटी किस पे आप आ रहे हैं वो मैटर करता है। तो आपको यहाँ पे डोमेन अथॉरिटी मैटर नहीं करती, लेकिन कहीं ना कहीं आपको उसके लेवल में रहना जरूरी है, कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत इंपैक्ट पड़ता ही पड़ता है, ठीक है। उसके बाद आता है पांचवा C T R, click through rate. अगर आप सेकंड पेज पे हैं, कुछ लोग सेकंड पेज पे भी जाते हैं, आपको भी मालूम होगा हम सभी जाते हैं सेकंड पेज पे, कभी कभी नहीं, जो भी कुछ सर्च करते हैं कुछ ढूंढते हैं फ़र्स्ट पेज पे नहीं मिलता है, कीवर्ड चेंज करते हैं, फिर सेकंड पेज पे जाना शुरू करते हैं, कुछ ऐसे चीज़ें होती हैं जहाँ नहीं मिलता है, तो सेकंड पेज पे जाते हैं, अगर आपको सीटीआर नहीं मिलता वहाँ पे, तो अगर क्लिक नहीं करता है तो आपके लिए लॉस है ना। तो सेकंड पेज पे जाके आपको देखना पड़ेगा आपके सीटीआर कितना है, मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, लोग क्लिक कर रहे हैं। सीटीआर के लिए आपको यू जो टाइटल होता है वो टाइटल और डिस्क्रिप्शन पे बहुत इंपैक्ट पड़ता है उसका। तो आपको सीटीआर कंट्रोल करके रखना है अपनी वेबसाइट का, उसकी तो अच्छी है इसलिए फ़र्स्ट पेज पे आया है, आपको अपना सीटीआर सुधारना है, उसके लिए आपको क्या मैनिपुलेशन करना है वो आपको रिसर्च करना पड़ेगा, वो आपको देखना पड़ेगा। उसके बाद आता है user engagement. User engagement जब तक, जैसा कि मैंने बताया, यहाँ पे user engagement, यहाँ पे ये सारे user engagement के पार्ट हैं। ये यूज़र इंगेजिंग आपने कैसे लिखा हुआ आर्टिकल को, कितना आपने यूज़र को अपने content के अंदर उलझाया हुआ है, कितना आपने अच्छे से इंटरलिंकिंग किया हुआ ताकि एक आर्टिकल से दूसरे आर्टिकल पे यूजर जाए। ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, ये छः सात चीज़ें जो कि अगर आप इंप्लीमेंट करते हैं तो डेफिनेटली आपका जो है 95% आप फ़र्स्ट पेज पे आएंगे। जो भी मैंने आपको ये सजेशन दिया, it's a suggestion, it's not a command. Command बोले तो मैंने आपको बताया और आपको यही करना है, ऐसा नहीं है। यूज योर ओन ब्रेन, अपनी एनालिसिस कैपेसिटी को बढ़ाइए, रिसर्च कीजिए, देखिए क्या किया है, कैसे किया है। Try to implement the same thing, wait for some time, 2-3 months, same domain का है तो बड़े डोमेन से फाइट करना है तो प्लान इट अकॉर्डिंगली, कोई डोमेन खरीदो, उस आर्टिकल में उनको फाइट करो, 2 साल वेट करो, उस हिसाब से काम करो तो रैंक होगा। सो ये, ये पूरा पूरा लॉन्ग टर्म प्लान है, ये पूरा पूरा लॉन्ग टर्म प्लान है, इमीडिएटली नहीं होगा। हो सकता है आप ये चीज़ें कर रहे हैं, कंसिस्टेंटली नहीं कर रहे हैं, कितना, और एक चीज़ ये भी था कंसिस्टेंटली में आपका जो competitor कितना जल्दी जल्दी आर्टिकल पोस्ट करता है, that you also you have to observe. मैं आज यूट्यूब पे मेरे पास पाँच हज़ार, छः हज़ार सब्सक्राइबर है, क्यों है? जब मेरे 2 साल से चैनल है, लेकिन जो मेरे बाद आया वो उनका एक लाख के आसपास चला गया, डेढ़ लाख चला गया। इसलिए गया कि वो कंसिस्टेंट है, वो डेली डालते हैं, वो दो दो आर्टिकल डालते हैं, दो दो वीडियो डालते हैं, मैं एक डालता हूँ, हफ्ते में चार डालता हूँ। This is the biggest reason कि मेरे पास मैं कम सब्सक्राइबर है जो भी है। तो ये कहीं ना कहीं मैटर करता है consistency. It applies for your website also that you have to take care of it, right. So ये एक ओवरऑल मेरा सजेशन था जो कि आप इंप्लीमेंट कीजिए। और एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको इससे बेहतर कंटेंट यूट्यूब पे कहीं मिलता है या फिर किसी आर्टिकल में मिलता है तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा, थोड़ा मुझे ही मौका मिलेगा सीखने का। आगे देखूंगा कि और क्या-क्या चीज़ें इंप्लीमेंट हो सकती है जिससे कि फर्स्ट पैन पे हेल्प मिलेगा। तो और अगर कुछ बेहतर हो तो ज़रूर कमेंट में बताइएगा क्या है। बाकी आपको अच्छा लगा है तो ओवरऑल आपसे इतना ही एक्सपेक्टेशन होता है कि आप लोग कमेंट वमेंट करें, लाइक वाइक करें वीडियो को, ताकि अपना ही मोटिवेशन बना रहे। ठीक है, thank you so much watching. मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye, take care.